बस अतीक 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 अतीक। ये गोदी मीडिया आपको 24 घंटे अतीक के नाम पर बेवकूफ बना रहा है। अतीक की बीवी की कोल कपोल कहानियां सुना रहा है। आप सुन रहे हैं, आप बेवकूफ बन रहे हैं। 24 घंटे आपको बताता है कि अतीक की बीवी इधर से निकली होगी, उधर गई होगी, उधर भागी होगी, वहां पहुंची होगी, उधर छिपी होगी। इस गोदी मीडिया की छाती दरकती है ये बताने में कि देश की शान पहलवान बेटियां BJP सांसद के यौन शोषण से परेशान हैं। ये गोदी मीडिया आपको क्यों नहीं दिखाता है कि इस देश का अभिमान बेटियों की शोषण की FIR तक नहीं लिखी जा रही है। तीन महीने पहले महिला खिलाड़ियों ने BJP के सांसद पर यौन शोषण के आरोप लगाए थे। आज तक दिल्ली की पुलिस जांच नहीं कर पाई है जी, आज तक तथ्य नहीं जांच पाई है। हम जांचेंगे, हम देखेंगे, अरे हम कर लेंगे। दूसरे मामलों में लंगूरी बंदर बन जाने वाली दिल्ली की पुलिस BJP सांसद पर लगे आरोपों पर गांधी जी के बंदर क्यों बन गई है? दोस्तों याद रखिएगा, ये वही दिल्ली की पुलिस है जो एक अनजान TWITTER अकाउंट से हुए ट्वीट पर ऑल्ट news के पत्रकार को गिरफ्तार कर लेती है। ये वही दिल्ली की पुलिस है जो नरेंद्र मोदी के पोस्टर लगने पर रात भर में 50 से ज्यादा FIR इसलिए कर लेती है क्योंकि पोस्टर पर पोस्टर छापने वाले का नाम नहीं है। ये दिल्ली की पुलिस भारत जोड़ो यात्रा के दौरान राहुल गांधी के केवल इतना कहने से कि कुछ महिलाओं ने कहा कि उनके साथ यौन शोषण हुआ तो दिल्ली पुलिस सत्यता का पता लगाने के लिए पहुंच गई। लेकिन दिल्ली की छाती janter manter पर महिला खिलाड़ी भारतीय जनता पार्टी के brij Bhushan शरण सिंह पर यौन शोषण का आरोप लगा रही हैं, लेकिन दिल्ली की पुलिस कान में रुई ठूस कर बैठी है। क्या ये बेटी बचाओ अभियान है? नहीं, ये बेटी बचाओ नहीं है, ये पिताजी का सांसद बचाओ अभियान है। सांसद बचा रहेगा तो सीट देगा, गोंडा के आसपास की सीटों पर वोट पीट देगा। लड़कियां क्या कर पाएंगी जी? मेडल ही तो जीतेंगी, कौन सा सीट जितवाएंगी भाई? दोस्तों एक तरफ BJP को सीट जिताने वाला है, दूसरी तरफ देश को मेडल जिताने वाली है। बड़े शर्म की बात है कि सरकार सीट जिताने वाले अपने सांसद के साथ खड़ी है। दोस्तों आज से तीन महीने पहले जब लड़कियां धरने पर बैठी थी तो सरकार ने कहा था कि एक महीने में जांच करके हम दूध का दूध और पानी का पानी कर देंगे, लेकिन तीन महीने बीत चुके हैं, कुछ नहीं हुआ। दोबारा देश की बेटियां janter manter पर धरना करने के लिए जमकर बैठ गई हैं। दिल्ली पुलिस ने अब तक FIR तक नहीं लिखी है। सरकार ने बेटियों को न्याय नहीं दिया तो FIR दर्ज कराने के लिए मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया। सुप्रीम कोर्ट में दिल्ली की पुलिस की तरफ सॉलिसिटर जनरल पेश हुए और कहा कि जज साहब, पुलिस को FIR दर्ज करने में कोई दिक्कत नहीं है, बस उसके पहले मामले की जांच होनी चाहिए। तो क्या अब ये मान लिया जाए कि अब कोई भी FIR बिना जांच के दर्ज नहीं की जाएगी? पूरा देश जानना चाहता है ये सब तमाशा आखिर क्यों चल रहा है। पूरा देश जानना चाहता है कि एक सांसद को बचाने के लिए बड़ी-बड़ी शक्तियां बेटियों की राह में खड़ी हो गई हैं। पूरा देश जानना चाहता है कि ये बिका हुआ भ्रष्ट मीडिया अतीक के मरने के दस दिन के बाद भी उसी मामले में आखिर क्यों चिपका है? क्योंकि पुलवामा का सच छिपाया जा सके, क्योंकि सांसद को बचाया जा सके। रेसलर बेटियों के समर्थन में कश्मीर के पूर्व राज्यपाल सतपाल मलिक janter manter पहुंचे और बोले कि बेटियां जब तक लड़ाई लड़ेंगी तब तक साथ दूंगा। दोस्तों, बेटी बचाओ मंडली से एक भी बेटियों के साथ खड़ा नहीं दिखाई दे रहा है। सब पतली गली पकड़कर निकल चुके हैं, एक के मुंह से भी थूक नहीं निकल रहा है कि हम बेटियों को न्याय दिलाएंगे जी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 30 अप्रैल को मन की बात कार्यक्रम के 100 एपिसोड पूरे कर लेंगे, इसीलिए सम्मेलन शुरू हो रहे हैं। लेकिन उसी दिल्ली में बेटियों को न्याय मांगते हुए 100 दिन बीत चुके हैं, कोई सुनने वाला नहीं है। वैसे तो नरेंद्र मोदी जी आकाशवाणी के रेडियो जॉकी नहीं है, ना ही किसी प्राइवेट रेडियो स्टेशन के आरजे हैं, लेकिन उन्होंने मन की बात के 100 एपिसोड पूरे कर लिए हैं, इसीलिए ये जश्न की बात है। बाकायदा उपराष्ट्रपति ने मन की बात के 100 सम्मेलन का उद्घाटन भी किया है। बेटियों के बारे में कोई देख नहीं रहा है, कोई सुन नहीं रहा है जी। इस देश की राष्ट्रपति तो महिला है, janter manter से कुछ ही दूरी पर तो रहती है। अरे हम कहते हैं उनको तो सुनना चाहिए, ये जानते हुए कि वो भी नहीं सुनेंगी। इतिहास गवाह रहेगा कि आजादी के अमृत महोत्सव में देश की शान बढ़ाने वाली बेटियों ने देश की राजधानी दिल्ली में भारतीय जनता पार्टी के सांसद के यौन शोषण से परेशान होकर के पुलिस में शिकायत की तो FIR तक नहीं लिखी गई। मन की बात करने वाले प्रधानमंत्री अपने रेडियो शो के 100 एपिसोड पूरे होने के जश्न में मशगूल थे। सांसद, सत्ता, संस्थाएं सब एक पार्टी के सांसद के आगे बौने हो चुके थे। दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र में देश की शान बनी बेटियों के samachar में अभी इतना ही। नमस्कार।